Hello friends, welcome to SSC Rankersadda. इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं फिजिक्स के कुछ जनरल एमसीक्यूज़, और ये क्वेश्चंस मोस्टली हर एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं और आने वाले एग्ज़ाम्स में भी ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। सो लेट्स बिगिन। आज का हमारा टॉपिक है जनरल मैकेनिक्स एंड मेजरमेंट, यानी कि यांत्रिकी एवं मापन। निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है, तो प्रकाश वर्ष है वो समय का मात्रक नहीं है। प्रकाश वर्ष जो है वो दूरी का मात्रक है। पारसेक इकाई है, पारसेक है वो दूरी की इकाई है दोस्तों। पारसेक जो होता है वो 3.26 लाइट ईयर के बराबर होता है, यानी कि 3.26 प्रकाश वर्ष जो होता है वो एक पारसेक के बराबर होता है। यहाँ कुछ क्वांटिटीज़ दे रखी है, फिजिकल क्वांटिटी, उनके सामने उनकी जो यूनिट है उनको मैच करना है। तो उच्च वेग का मात्रक, उच्च वेग को हम मैक में नापते हैं, सही है। तरंग दैर्ध्य को हम एंगस्ट्रॉम में नापते हैं, ये भी सही है। दाब को हम पास्कल में नापते हैं, ये भी सही है। ऊर्जा को जूल में नापा जाता है, ये भी सही है। तो इसका सही आंसर होगा सी। दूरी, दूरी को उसका मात्रक होता है प्रकाश वर्ष। पदार्थ की मात्रा उसका मात्रक होता है मोल। विद्युत आवेश की मात्रा उसका मात्रक होता है कूलॉम। ऊर्जा उसकी मात्रा होती है वाट इंटू घंटा। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? इसका सही आंसर होगा बी। कार्य का मात्रक है, कार्य का मात्रक हम सब जानते हैं जूल होता है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई होती है। प्रकाश वर्ष जो होती है वो प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी के होती है। तो ये डिस्टेंस लगभग होती है nine point four six into ten to fifteen metre, यानी कि नौ पॉइंट चार छः इंटू दस की पावर पंद्रह मीटर, और किलोमीटर में होती है नौ पॉइंट चार छः इंटू दस की पावर बारह किलोमीटर, यानी कि लगभग चौरानवे खरब किलोमीटर होती है एक प्रकाश वर्ष।
दूरी। निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व का माप है? तो जड़त्व होता है वो द्रव्यमान की एक अवस्था होती है जो उसको उसकी अवस्था में ही रहने के लिए उसको प्रेरित करती है। इसको इनर्शिया भी बोला जाता है। और कभी कॉमन से नॉर्मली हम मास जो होता है द्रव्यमान, उसको इनर्शिया के रूप में भी कभी-कभी मानते हैं। जो त्वरण है उसका मात्रक होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बल का मात्रक न्यूटन होता है। कृत कार्य का मात्रक जूल होता है। आवेग का मात्रक होता है newton into second, newton second. तो यहाँ पे आंसर सही कौन सा होगा? डी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो डेसिबल है वो ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, ये सही है। अश्व शक्ति है वो शक्ति की इकाई होता है, इकाई होती है, ये भी सही है। समुद्री मील यानी कि नॉटिकल मील वो होती है, वो नौ संचालन में दूरी की इकाई होती है, ये भी सही है। सेल्सियस जो होता है वो ऊष्मा की इकाई का मात्रक नहीं होता, वो होता है तापमान यानी टेम्परेचर का मात्रक होता है। ल्यूमेन किसका मात्रक है? ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है ल्यूमेन। क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो क्यूरी दोस्तों रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है। मैडम क्यूरी जो थी, जिन्होंने यूरेनियम की खोज की थी, उनके नाम पर यह क्यूरी रखा गया है। पास्कल इकाई है, पास्कल दाब की इकाई होती है। कैंडेला किसका मात्रक है? कैंडेला ज्योति तीव्रता का मात्रक है, यानी कि इल्यूमिनेंट, इल्यूमिनेशन इंटेंसिटी। जूल निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? जूल ऊर्जा या कार्य की इकाई, ऊर्जा और कार्य वो दोनों सेम चीज़ होती है, उसका मात्रक एक ही होता है जूल। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? यह पद्धति सन 1971 से लागू हो रही है। वैसे यह 1960 में ही शुरू हो गई थी, लेकिन 1971 में उनकी जो कन्वेंशन हुआ था या बैठक हुई थी, उसके अंदर एक सातवीं यूनिट, बेसिक यूनिट है मोल, जिस पदार्थ की मात्रा का मात्रक होता है मोल, उसको जोड़ा गया था 1971 में। पहले छह बेसिक यूनिट्स थी, जब सातवीं जुड़ी 1971 में तो अंतर्राष्ट्रीय पद्धति ये लागू कर दी गई। उन हर्ट्ज क्या मापने की यूनिट है? हर्ट्ज आवृत्ति मापने की यूनिट है। तरंगों की आवृत्ति नापते हैं हर्ट्ज में। विद्युत मात्रा की इकाई है। विद्युत मात्रा की इकाई एम्पियर होती है। एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? तो एसआई पद्धति में जो लेंस पावर होती है वो डायोप्टर में नापी जाती है। डायोप्टर यानी कि वन बाई एफ, यानी फोकस दूरी जो होती है एफ, उसका इन्वर्स वो होता है डायोप्टर में। डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लिया जाता है? तो डेसिबल ध्वनि की तीव्रता नापने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। वातावरण में जो ध्वनि होती है उसको मापते हैं डेसिबल में। एम्पियर क्या नापने की इकाई है? तो एम्पियर करंट की इकाई होती है। यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक है, इसका मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं है? तो आवेग और संवेग जो होता है वो अलग चीज़ होती है, इन दोनों का विमीय सूत्र समान नहीं होता है। एक खगोलीय इकाई संबंधित है। एक खगोलीय इकाई जो होती है वो होती है पृथ्वी और सूरज के बीच की दूरी है, वो होती है खगोलीय इकाई, यानी कि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, इसको एयू में बोलते हैं। पृथ्वी और सूरज के बीच की दूरी, उसको खगोलीय इकाई कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? तो द्रव्यमान जो होती है वो सदिश राशि नहीं होती है, क्योंकि इसका परिमाण होता है लेकिन इसका डायरेक्शन नहीं होता, दिशा नहीं होती है। अदिश राशि ऊर्जा जो होती है वो अदिश राशि होती है, इसका भी परिमाण होता है लेकिन इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है? संवेग जो होती है वो सदिश राशि होती है, क्योंकि इसमें जो चीज़ होती है मोमेंटम होता है उसकी डायरेक्शन होती है। निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? आयतन है वो सदिश राशि नहीं है, इसका मात्रक होता है मीटर क्यूब। निम्नलिखित में सदिश राशि है। वेग होती है वो सदिश राशि होती है, क्योंकि वेग जो होती है वो होती है विस्थापन में परिवर्तन की दर, समय के साथ परिवर्तन की दर, उसका मात्रक होता है मीटर पर सेकंड। निम्नलिखित में से कौन सा एक व्युत्पन्न परिमाण नहीं है? जो आयतन है, सॉरी, जो द्रव्यमान होता है वो व्युत्पन्न परिमाण नहीं है, क्योंकि ये बेसिक यूनिट है। जो बेसिक यूनिट को यूज़ करके अपन जो दूसरी यूनिट्स निकालते हैं वो होती है व्युत्पन्न परिमाण। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र है, तो त्वरण जो होता है यानी कि एक्सेलरेशन ए होता है वो होता है v minus U by T.
V जो होती है वो होती है फाइनल वेलोसिटी और u होती है वो होती है इनिशियल वेलोसिटी और t होता है टोटल टाइम, यानी कि अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग बटे में समय। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो संवेग संवेग जो होता है वो होता है m into V, mass into velocity, और वेग जो होता है वो होता है सिंपल v। तो इन दोनों का अनुपात निकालेंगे तो v से v cancel हो गया तो बचेगा क्या, m यानी मास, द्रव्यमान। प्लांक के अचर में किसका आयाम होता है? प्लांक कांस्टेंट जो होता है उसमें कोणीय गति का आयाम होता है, एंगुलर वेलोसिटी का। प्लांक कांस्टेंट जो होता है वो एक फोटोन की ऊर्जा नापने का जो सूत्र होता है उसमें यूज होता है E is equal to H nu. H जो होता है वो होता है प्लांक कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है लगभग six point six two six into ten is to minus thirty four joule into second. छः पॉइंट छः दो छः इंटू दस की पावर माइनस चौंतीस जूल सेकेंड वो होती है प्लांक कांस्टेंट की वैल्यू। एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोनों का आवर्तकाल क्या होगा? यानी कि झूले की स्पीड जो कम हो जाएगी या ज़्यादा हो जाएगी, तो स्पीड वो है वो कम हो जाएगी दोस्तों, क्योंकि जो आवर्तकाल होता है टाइम पीरियड, उसका फॉर्मूला वो डिपेंड करता है लेंथ पर। फॉर्मूला होता है इसका टू पाई रूट में एल बाई जी, जी होता है वो गुरुत्वीय त्वरण, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है। जब वो झूला झूलती हुई लड़की खड़ी हो जाएगी तो जो एल है उसकी वैल्यू होएगी वो बढ़ जाएगी, जिसके कारण एफ की वैल्यू जो होती है वो घट जाती है। घूर्णन करती एक गोल मेज पर अचानक एक लड़का आकर बैठ जाता है, मेज के कोणीय वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो मेज का वेग है वो कम हो जाएगा, हम सब जानते हैं। यदि किसी चलती हुई वस्तु के वेग को दुगना कर दिया जाए तो उसका, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसकी गतिज ऊर्जा है वो चार गुना हो जाएगी, क्योंकि गतिज ऊर्जा होती है उस हाफ एम वी स्क्वायर, एक बटे दो M into V square. M होता है मास यानी द्रव्यमान, वी होती है वेलोसिटी। जब वी को दुगना कर देंगे तो इस, इसकी वैल्यू हो जाएगी हाफ एम वी की जगह टू we कर देते हैं तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा फोर we square, यानी कि चार गुणा एक बटे दो एम we square. तो आप देख रहे हैं कि गतिज ऊर्जा है वो उसकी चार गुना हो गई है। किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्योंकि, क्योंकि द्रव्यमान होता है वो हर कंडीशन में एक ही रहता है, जबकि भार होता है वो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग होता है, क्योंकि वेट जो होता है वो उस पर डिपेंड करता है जी पर। इसका फॉर्मूला होता है W is equal to M G. तो मास जो होता है वो कांस्टेंट रहता है हर जगह पर, और जी होता है वो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग होता है। जो भूमध्य धरती पर अलग-अलग, भूमध्य रेखा पर अलग है, ध्रुवों पर अलग है, चाँद पर अलग है, और अलग प्लैनेट्स है उस पर जी का मान अलग होगा, तो उसकी जगह उसके अनुसार वेट भी अलग-अलग होगा। किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक पर उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय न हो। यह है, है यह दोस्तों न्यूटन की गति का पहला नियम है, जिसे जड़त्व का नियम भी कहते हैं। न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबद्ध बल है वो हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होने चाहिए। दो अलग-अलग चीज़ों पर के आपस में बल लगता है, इसी से क्रिया की प्रतिक्रिया उत्पन्न होती है। एक चीज़ पर कभी क्रिया और प्रतिक्रिया दोनों सेम नहीं हो सकती। प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह है तो यह न्यूटन की गति का तीसरा नियम है। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? जल में तैरना ये तीसरे नियम के कारण संभव है, क्योंकि हम जल, जल में जब तैरते हैं तो अपने हाथों से पानी को पीछे धकेलते हैं, पानी को पीछे धकेलते हैं तो हम वो हमारे ऊपर फोर्स लगता है जिसके हम आगे गति करते हैं। ये क्रिया प्रतिक्रिया का नियम लगता है। कोई पिंड तब तक विरामावस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है। यह कथन किसका है? तो ये न्यूटन की का पहला नियम है, तो न्यूटन का कथन हुआ ये। बल की परिभाषा आती है न्यूटन के कौन से नियम से? पहले नियम से ही आती है, क्योंकि बल जो होता है उसका मान होता है F is equal to M into A, mass into acceleration, द्रव्यमान इंटू त्वरण। ये न्यूटन की गति के पहले नियम या, या पहली समीकरण, जो तीन समीकरण हैं तीनों नियमों की, उससे निकाला गया है।
किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है? तो इसको वस्तु का जड़त्व या इनर्शिया कहते हैं। इनर्शिया जो होता है वो जो पिंड होता है या वस्तु होती है उसको, उसकी गति का विरोध करती है या फिर उसको स्थिर रहने की अवस्था होती है उसका विरोध करती है। न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं, पहले नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं। गाड़ी खींचता हुआ घोड़ा किस बल के कारण आगे बढ़ता है? तो घोड़ा गाड़ी खींच रहा है तो घोड़े द्वारा पृथ्वी पर बल लगाया जाएगा उसके पैरों द्वारा, जिसके कारण पृथ्वी भी उसको उस, उस, उसी मात्रा में विपरीत दिशा में बल देगी, जिसके कारण वो चलना उसका संभव हो पाएगा। तो पृथ्वी द्वारा घोड़े के पैरों पर आरोपित बल, उसके कारण ही घोड़ा चल पाएगा। चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं। इसको किसके द्वारा समझाया जाता है? इसको न्यूटन की गति के पहले नियम के द्वारा समझाया जा सकता है। क्यों जब हम बस में बैठे रहते हैं और बस रुकी हुई है तो हम भी स्थिर हैं और बस भी स्थिर है, तो दोनों का आपस में सापेक्ष वेग जो होगा वो जीरो होगा। लेकिन जब अचानक से बल बस चलना शुरू कर देती है और क्योंकि बस तो गतिशील अवस्था में आ जाएगी और हम जो हैं वो स्थिर अवस्था में रहेंगे, इसके कारण हमें एक जो धक्का सा महसूस होएगा, इसको हम न्यूटन की पहले नियम से बता सकते हैं। क्योंकि पहला नियम जो कहता है वो कहता है कोई वस्तु अगर स्थिर है तो वो स्थिर ही रहना चाहेगी, कोई वस्तु गतिशील है तो वो गतिशील ही रहना चाहेगी जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगता हो। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट का सिद्धांत है वो न्यूटन का तीसरा नियम होता है, क्योंकि रॉकेट जो होता है वो लॉन्च होते टाइम पृथ्वी जो होती है उस पर बहुत ज़्यादा मात्रा में बल लगाता है, इसके कारण पृथ्वी होती है वापस उसे इतना वेग दे देती है कि वो आसमान में ऊपर तक जाता है और कभी-कभी एस्केप वेलोसिटी को भी पार करके चले जाते हैं। अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण है, तो ये भी इसका कारण है विश्राम जड़त्व, इनर्शिया। पानी से भरी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी, क्योंकि पानी जमने पर पानी का आयतन बढ़ जाता है, जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है? तो आयतन जो होता है वो पहले तो घटेगा और फिर बाद में बढ़ेगा, क्योंकि 4 डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन न्यूनतम होता है, सबसे कम होता है। इसके बाद वो बढ़ने लग जाता है वापस। तो 9 डिग्री से 4 डिग्री तक जाएंगे तो ये पहले तो घटेगा, 4 डिग्री पर एकदम मिनिमम हो जाएगा, फिर वापस बढ़ने लग जाएगा। लकड़ी के सिलेंडराकार पात्र को खींचने की जगह लुढ़काना आसान होता है, क्योंकि क्योंकि जो लुढ़काने में, में जो घर्षण बल होता है वो उसको खींचने में जो घर्षण बल लगता है उसकी तुलना में कम लगता है। इसके कारण उसको लुढ़काना आसान होता है जबकि खींचना कठिन होता है। एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज का स्तर थोड़ा ऊपर उठ जाएगा। इसका रीज़न ये है कि नदी का जल होता है वो समुद्र के जल से थोड़ा कम डेंस होता है, यानी कि उसका घनत्व कम होता है और समुद्र के जल का घनत्व ज़्यादा होता है, जिसके कारण जब जहाज़ समुद्र में एंटर करता है नदी से तो जो उसके द्वारा हटाएगा पानी का वेट है वो नदी में जब तैर रहा होता है उसके अंदर हटाए गए पानी के वेट से ज़्यादा होएगा, जिसके कारण जो अपथ्रस्ट लगता है, यानी कि पानी द्वारा उसको ऊपर उठाने में जो बल लगता है वो ज़्यादा लगेगा, जिसके कारण उसका लेवल हाई हो बढ़ जाएगा थोड़ा सी। 20 किलोग्राम के वजन को ज़मीन के ऊपर एक मीटर की ऊंचाई पर पकड़े रखने के लिए किया गया कार्य है, तो इसके लिए कोई कार्य नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि जो कार्य होता है वर्क, उसका फॉर्मूला होता है एफ इंटू एस। एस जो होता है वो डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन होता है। जबकि वस्तु को हमने पकड़े रखा है तो विस्थापन जो होएगा उसका जीरो होगा, तो वर्क जो होगा वो भी जीरो होगा। एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है पर उसे विस्थापित करने में असफल रहता है, तो वह करता है, वह कार्य तो अपना अधिकतम करेगा लेकिन उसका विस्थापन जो होएगा वो जीरो रहेगा। पहाड़ी पर चढ़ता हुआ एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है, किस लिए झुकता है? वो ताकि वो स्थायित्व स्टेबल बना रहे वहाँ पर, इसलिए उसको झुकना पड़ता है, नहीं तो वह उसका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो उसके शरीर से बाहर बनेगा और वो गिर जाएगा। एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी नाव के उस भाग के बराबर होता है जो पानी की सतह के नीचे है, तभी वह नाव तैर पाएगी, नहीं तो वह डूब जाएगी। किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होता है? उसमें गति का पहला नियम लागू होता है, क्योंकि जो उसके अंदर जो धूल के कण होते हैं वो विराम अवस्था में होते हैं, उस पर कोई बल लगाया जाएगा तब वह जो कण है वो झटक के नीचे गिर जाएंगे।
सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ़ पर चलना कठिन है, क्योंकि क्योंकि सड़क पर जो घर्षण बल होता है वो बर्फ बर्फ़ की अपेक्षा में अधिक होता है, उसके कारण हम सड़क पर आसानी से चल पाते हैं, जबकि बर्फ़ पर नहीं चल पाते हैं। रोड़ी युक्त सड़क की तुलना में बर्फ़ पर चलना कठिन होता है, तो सेम रीज़न है, क्योंकि बर्फ़ जो होती है उस पर रोड़ी की तुलना में घर्षण बल कम होता है, इसके कारण हमें चलने में कठिनाई होती है। लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि वह पानी में डूब जाती है? तो पारा यानी मरकरी जो होता है उस वो सबसे डेंस धातु होती है, उसकी घनत्व जो होता है वो धातु में सबसे ज़्यादा होता है, लोहे से भी ज़्यादा होता है। इसके कारण जो दूसरी धातु है, लोहे की जो कील है वो मरकरी में डुबोएंगे तो वो डूबेगी नहीं, बल्कि उस पर तैरेगी। जब एक ठोस पिंड को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में ह्रास होता है। यह ह्रास कितना होता है? तो यह ह्रास उसके द्वारा जो विस्थापित पानी है उसके बराबर होता है। यह आर्किमिडीज का सिद्धांत होता है। स्टील की गोली पारे में तैरती है क्योंकि क्योंकि पारे का घनत्व स्टील के घनत्व से ज़्यादा होता है। एक लोहे की गेंद पारद या मरकरी से भरी बाल्टी में गिराई जाती है तो वह तैरेगी, सेम रीजन है पहले वाला। किसी तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है, तो चार डिग्री सेल्सियस तापमान होता है वहाँ जल का घनत्व अधिकतम होता है, क्योंकि वॉल्यूम सबसे न्यूनतम होता है वहाँ पर। डेंसिटी जो होती है वो होती है द्रव्यमान बट्टे आयतन, मास डिवाइड बाय वॉल्यूम। तो वॉल्यूम कम होएगा तो डेंसिटी ज़्यादा होएगी। चार डिग्री सेल्सियस पे वॉल्यूम सबसे कम होता है तो डेंसिटी डेंसिटी सबसे ज़्यादा होएगी। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहता है, तो द्रव्यमान हमेशा अपरिव घनत्व सॉरी वस्तु का घनत्व उसकी मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। तैराक को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है? क्योंकि समुद्र पानी होता है वो नदी के पानी से भारी होता है, जिसके कारण वो आसानी से तैर पाया जाए। पा बादल किस कारण से वायुमंडल में तैरते हैं? निम्न घनत्व के कारण तैरते हैं, क्योंकि बादलों में घनत्व बहुत कम होता है। समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? तो उसका एक बट्टे दस पार्ट समुद्र की सतह से ऊपर रहता है, क्योंकि जो आइसबर्ग की बर्फ़ होती है और जो समुद्र का पानी होता है उन दोनों की डेंसिटी अलग अलग होती है, घनत्व जो होता है वो अलग अलग होता है। तो ये जो बर्फ़ का घनत्व होता है वो लगभग समुद्र पानी के नाइन्टी परसेंट के इक्वल होता है, इसलिए उसका नाइन्टी परसेंट हिस्सा पानी में डूब जाएगा और टेन परसेंट ही बाहर दिखेगा।
बाँध के नीचे की दीवार मोटी बनाई जाती है क्योंकि क्योंकि गहराई बढ़ने के साथ साथ दाब भी बढ़ता जाता है, इसके कारण वो टूटे ना दीवार, इसके कारण नीचे की दीवार वो मोटी बनाई जाती है और ऊपर की दीवार थोड़ी पतली होती है। बर्फ़ पर स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ़ बर्फ़ का गलनांक गलनांक घट जाता है। चौराहों पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है क्योंकि क्योंकि अगर पानी को बहुत ज़्यादा वेग से फुहारेंगे तो उसका दाब कम हो जाएगा, तो उस पर कोई भी वस्तु आएगी वो तैरने लगेगी। भारी हिमखंड शीर्ष की अपेक्षा निचले तल से पिघल पिघलता है क्योंकि निचले तल का दाब अधिक होता है, इसके कारण गलनांक जो होता है वो कम हो जाता है। दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है क्यों? क्योंकि लेटेंगे तो हमारे शरीर का जो पार्श्व क्षेत्रफल है वो बढ़ जाएगा, जिसके कारण दाब है वो कम लगेगा। प्रायः तेज आंधी आने पर फूस या टीन की हल्की छतें उड़ जाती है क्योंकि छत के ऊपर बहने वाली जो हवा होती है वो आंधी के कारण बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन छत के नीचे जो होती है हवा वो normal temperature normal atmospheric pressure होता है, प्रेशर उतना ही रहता है, इसके कारण जो प्रेशर का डिफरेंस आता है वो छत को उड़ा कर ले जाता है। रेल की पटरी के नीचे लकड़ी या कंक्रीट की चौड़ी पट्टियाँ लगाई जाती है जिससे जिससे कि जो रेलगाड़ी के द्वारा लगाया गया दाब है उसको सहन कर सके, कम हो जाए वो दाब, इसके कारण लगाई जाती है। पहाड़ों पर कभी कभी व्यक्तियों के नाक व मुँह से खून निकलने लगता है क्यों? क्योंकि जब जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाते हैं वैसे वैसे वायुमंडलीय दाब कम होता जाता है, जिसके कारण हमारे शरीर पर दाब बढ़ेगा, कम होएगा, हमारे शरीर पर दाब कम होएगा और जो हमारी जो नसें हैं उनका दाब धरती पर जितना दाब होता है उसके इक्वल रहेगा, जिससे वो फट जाएगी और हमारे नाक से खून निकलने लग जाएगा। तो इसका आंसर डी होगा। हवाई जहाज़ में फाउंटेन पेन से स्याही बाहर निकल जाती है क्योंकि ऊंचाई बढ़ने पर दाब कम होता है, जिसके कारण वो स्याही फैल जाएगी। यदि पृथ्वी का द्रव्यमान वही रहे और त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए तब पृथ्वी के तल पर जी का मान क्या रहेगा? तो जी का मान दो परसेंट वो बढ़ जाएगा, क्योंकि जी का फॉर्मूला होता है वो होता है जी एम एम बट्टे में आर स्क्वायर. जी होता है वो होता है कैपिटल जी होता है वो होता है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये हर जगह कांस्टेंट रहता है। मास, कोई पिंड का मास होता है वो होता है, जैसे पृथ्वी का भी मास ले, ले, ले सकते हैं हम। और जो आर होती है वो उसकी दूरी होती है, तो पृथ्वी की दूरी यानी कि इसकी त्रिज्या हो जाएगी। तो जैसे जैसे हम त्रिज्या को कम करेंगे तो ग्रेविटी बढ़ जाएगी, तो ये दो परसेंट बढ़ जाएगी। ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है? ये क्योंकि ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है, इसलिए उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से कम होता है, उसके अंदर एक वैक्यूम जैसा माहौल होता है। हम दलदली सड़कों पर क्यों फिसलते हैं? क्योंकि वहाँ फ्रिक्शन यानी घर्षण कम होता है। जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाए तो यह किस बात का द्योतक है? तो जैसे बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाता है तो इसका मतलब है आंधी या तूफान आने वाला है। समतल की अपेक्षा पर्वतों पर सांस लेना क्यों कठिन होता है? तो इसका रीज़न ये है कि ऊंचाई बढ़ने पर वायु दाब घट जाता है, तो हमें ऑक्सीजन की ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी। जब 14 वायुदाबी किसी ऊंचे पर्वत पर ले जाया जाता है तो नलिका में तो नलिका में पारा गिर जाता है। क्यों? क्योंकि ऊंचाई पर जाएंगे तो दाब कम होएगा तो पारा अपने आप गिर जाएगा। पीसा की ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती है, क्यों? क्योंकि इसके गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा है वो इसके आधार से होके जाती है, इसके कारण ये झुकी हुई तो है लेकिन गिरती नहीं है। जाड़े की रातों में अत्यधिक ठंड पड़ने पर पानी की पाइप फट जाती है, क्यों? क्योंकि जाड़े में जब पानी पाइप में जम जाता है तो उसका घनत्व क्या है वो बढ़ जाएगा, जिसके कारण सॉरी आयतन जो है वो बढ़ जाएगा, जिसके कारण पाइप पर वो फोर्स लगाएगा और पाइप फट जाएगा। शरीर का वजन, शरीर का वजन पृथ्वी की सतह पर एक समान रहता है? नहीं, पृथ्वी की अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग होता है और यह भूमध्य रेखा पर हमें सबसे कम मिलता है और ध्रुवों पर जो होता है वो सबसे अधिक होता है। बी इसका आंसर है, सॉरी ध्रुवों पर अधिकतम होता है। पृथ्वी, व्यक्ति पृथ्वी की सतह की तुलना में चंद्रमा की सतह पर अधिक ऊंचा क्यों उछल सकता है? तो दोस्तों चंद्रमा की सतह पर गुरुत्वाकर्षण है वो पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण कम होता है, जिसके कारण हम चंद्रमा पर चलेंगे तो ऐसे लगेंगे जैसे उछल रहे हैं।
बल गुणनफल किसका गुणनफल होता है? तो बल होता है वो द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल होता है। F is equal to M A होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थित भार घट जाता है, क्योंकि वहाँ पर जी की वैल्यू कम है, पृथ्वी का लगभग एक बटा छः है वहाँ का जी की वैल्यू, तो उसका वजन जो होएगा एम इंटू जी, वो भी यहाँ के वजन का एक बटा छः हो जाएगा, जबकि उसका द्रव्यमान जो है वो सेम रहेगा। यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक जाते हैं तो जी का मान घटता जाता है, क्योंकि जी जो जो ध्रुव जो है वो केंद्र से थोड़े पास में है, इसलिए वहाँ पर जी का मान कम होता है। चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की ओर दिशा में गिरते हैं। इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है? तो इस, इसको न्यूटन की गति के पहले नियम द्वारा समझाया जा सकता है। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? रॉकेट न्यूटन की गति के पहले नियम पर कार्य करता है। अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण है, तो इसका कारण है विश्राम जड़त्व। Thank you दोस्तों।